जब जब स्री किष्ण का नाम लिया गया है ऐसा कभी नहीं हुआ कि राधा जी का नाम ना लिया गया हो। आज हम राधा के जीवन के वो पन्य पलटने जा रहे हैं जिसके बारे में हमें से ज्यादतर लोगों को कुछ नहीं पता होगा। जीवन भी साधारण नहीं था। धीरे धीरे वैस समय निकट आ रहा था जग कृष्ण को वरंदावन छोड़कर मथुरा जाना था। कृष्ण की दुष्ण मामा कंस का अत्याचार चरम सीमा पर पहुँच जोगा था। और एक दिन कंस ने उन्हें और उनके भ्राथा बढ़नाम को मथुरा आमंतुरित किया। और इसी बात से वरंदावन नगरी में सभी के भीतर एक डर बैदा हो गया। वरंदावन में मानोज जैसे मातन सचा गया था। माय यशुधा तो परिशान थी क्योंकि उनका देल का टुकड़ा उनसे दूर जा रहा था। लिकन क्रिश्न की गोपिया भी कुछ कम उदास नहीं थी। दोनों को लेने के लिए कंस को द्वारा रत बीजा क्या। जिसके आते ही सभीन उस रत के आसपास घेरा बना लिया। यह सूच कर कि क्रिश्न को नहीं जाने देंगे। उधर किश्न को राधा की जिनता सताने लगे थी। और वी सूचने लगे थी कि जाने से पहले एक बार राधा से मिल ले। मौका पाते ही वे छिपकर वहाँ से निकर गए। और फिर उन्हें राधा मिली। जैसे देखते ही वे कुछ कह न सके। राधा Waarधा क्रिशन के इस मिलन की कहानी बहुत अध्वोत है। दोनों ना तो कुछ बोल रही थी और ना कुछ महसूस कर रही थी। बस चुपत है। राधा क्रिशन को ना के बल जानती थी बलकि उनके मन और उनके दिमाग को भी समझती थी। क्रिष्ण के मन में क्या चल रहा है वे पहले से ही भाप लेती थी इसलिए शायद उन दोनों को उस समय कुछ बोलने की आवश्यक्ता नहीं पड़ी और आखर राथा को अर्विदा कहकर क्रिष्ण लोटाए और आकर गोपियों को भी समझाया और अनुमती लेने के बाद वहा सूना हो गया ना कोई चहल पहल थी और ना ही क्रिष्ण की लीलाओं की कोई छलक बस सभी क्रिष्ण के जाने के घम में रूब थे परंतु दूसरी और राथा को इस बात का कोई फर्ग नहीं पड़ा था क्योंकि उनकी द्रष्टी में क्रिष्ण कभी उनसे अलग हुए ही नहीं थे शारेरी ग्रूप से जुदाई मिला उनके लिए कोई महतु नहीं रखता था यदे कुछ महतुपूर था तो राधा क्रिष्ण का भावनात्मक रूप से हमेशा जुड़ा रहना क्रिष्ण के जाने के बाद राधा पूरे दिन उन्हीं के बारे में सोचती रहती और ऐसे ही लंबा अर्चा बीद गया लेकिन आने वाले समय में राधा की जिन्दगी क्या मोड लेने वाली थी उन्हें इसका अंदाजा भी नहीं था जो हर लड़की के साथ होता है वही राधा के साथ भी हुआ माता पिता की दमाब में आकर राधा को भी बाहा करना पड़ा और भी बाहा के बाद अपना जीवन, संतान, करकर स्ती के नाम करना पड़ा लेकिन दिल की किसी कोने में अब भी कृष्ण मौजुद थे दिन बीते गए, वर्ष बीत गए और समय आ गया था कि अब राधा और फिर एक रात भी चुपके से घर से निकल गई और खूमते खूमते कृष्णी की दुवारिका नगरी जाब पहुंची वहाँ पहुंसते उन्होंने कृष्ण से मिलने के लिए ने विदन किया लेकिन पहली बार उन्हें मौका राप तब हुआ जब कृष्णी काफी लोग में कोई नहीं जानता था राधा की अनुरूत पर किष्ण ने उन्हें महल में एक देविका के रूप में न्युक्त कर दिया वे दिन पर महल में रहती महल से संबन्दित कारियों को देखती और जब भी मौका मिलता दूर खड़े होकर कृष्ण के दर्शन कर लेती लेकिन फिर भी ना जाने क्यों राधा में धीरे धीरे एक भै पैदा हो रहा था जो बीटते समय के साथ बढ़ता जला गया और उन्हें फिर से कृष्ण से दूर जाने का डर सता रहा था उनकी भावनाएं उन्हें कृष्ण के पास नहीं रहने दी थी साती बढ़ती उम्र भी चलती जा रही थी परन्तु कृष्ण तो भगवान हैं फिस सब जानते थी इसलिए अपने अंतरमन में भी जानती थे कि राधा कहां जा रही है तो वह समय आख्या जब राधा को कृष्ण की आवश्यक्ता पड़ी वाकी ली थी बस किसी तरह कृष्ण को देखना जाती थी और जैसे ही यह तमन्ना उनके मन में आई कृष्ण उनके सामने प्रकत हो गए। कृष्ण को अपने सामने देखकर राधा खुश हो गई। परन्त दूसरी ओर वह समय निकाटा गया था जब राधा अपने प्राण त्याक कर दुनिया को अलविता गया जाती थी। पर राधा ने उनसे आखरी बार बासुरी बजाने के लिए कहा। और कृष्ण बिना देरी की यह बासुरी को निकाला और बिहत मदूर थुन बजाने लगे। और बासुरी की आवाद जैसे ही उनके कानों में कई राधा ने अपनी आख्ये बंद कर ली। और थीरे थीरे राथा ने अपना शरीर थ्याक दिया और दुनिया से चली गई। उनके जाते ही कृष्णे राथा को अपनी गोध में ले लिया और राथा से चिबट कर रोहने लगे। उनकी आँखों से आसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। और उसी दिन से कृष्णे बासुरी को कभी नहीं बजाया।